Photoshop के सभी Tools का Use सीखने से पहले मैं यहाँ पे अपने AddUP Photoshop में क्वफ ने कोई भी दो इमेज आपेड़न कर लेता हूँ इसके लिए मैं यहाँ पे File पर Click करूँगा Open पर Click करूँगा और इसके बाद मैं यहां से कोई भी दो Image कौ Select कर लूँगा इसके लिए keyword से control button को press करते हुबे दो image पर click करेंगे और उसके बाद open पर click करेंगे तो ये दोनो image यहाँ पर open हो जाएगा इसे हम थोरा इदर कर लेते हैं अब यहाँ पर जो tool box है इसमें अगर हमें किसी tool को use करना है तो उस पर हम mouse से left click को एक बार करते हैं तो ये tool select हो जाएगा तो इस तरह से आप कोई भी tool select कर सकते हैं और जो भी tool आप यहाँ पर select करेंगे उससे सम्मन्धित options आपको उपर menu बार में नज़राएंगे यहाँ पर tool box में जो सबसे पहला tool होता है वो होता है मारे क्वी tool और इसका keyword shortcut M होता है keyword से M press करेंगे तो ये tool select हो जाएगा इस tool का use करके हम किसी भी image को select कर सकते हैं किसी भी shape में तो यहाँ पर हम इस tool पर right click करेंगे और जिस shape में हमें select करना है उस shape को यहाँ से select करेंगे जैसे कि हमें rectangular shape में select करना है तो मैं यहाँ पर left click करता हूँ तो यह tool select हो जाएगा अब हमें जो भी image select करना है उस पर जहां से हमें selection start करना है वहाँ पर mouse के cursor को रखेंगे इसके बाद यहां से mouse के left click को करते हुए आगे ले जाएंगे और जहां तक हमें यह select करना है वहां तक हम इसे ले जाएंगे तो यह selection जो है पुड़ा हो जाएगा इस तरह से आप यहां पर select कर सकते हैं आप इस select किये हुए भाग पर color change कर सकते हैं या आप इसे कहीं भी move कर सकते हैं जैसे कि हमें इस select के हुए भाग में color change करना है तो इसके लिए हम यहां पर image पर click करेंगे adjustment पर जाएंगे इसके बाद जो भी color हमें change करना है उस पर जा करके हम यहां से change करेंगे तो वो सिर्फ उसी भाग में change होगा जो भाग हमारा यहां पर select किया हुआ है ओके पर click करेंगे तो यह color save हो जाएगा इसी तरह से हम select किये हुए भाग को move भी कर सकते हैं कहीं और इसके लिए हम यहां पर move tool को लेंगे इस tool का use हम किसी layer image या फिर किसी image के select के भाग को move करने के लिए करते हैं तो इसका जो shortcut key है वो है भी अगर keyword से भी press करते हैं तो यह tool select हो जाएगा या हम इस पर mouse से left click करेंगे तो यह tool select हो जाएगा अब इस भाग को जो हमारा select है इसे हम कहीं भी move कर सकते हैं जैसे कि हमें इस select के हुए भाग को यहां पर move करना है या अगर हमें इस select के हुए भाग को किसी दूसरे image पर ले जाना है तो वो भी हम इससे कर सकते हैं के लिए हम यहां से इसे ड्रैक करते हुए इस इमेज पर ले आएंगे और यहां पर छोड़ देंगे तो यह जो है देखिए स्लेक्ट के हुआ भाग यहां पर आ चुका है इसी तरह से जो है आप किसी भी इमेज या फिर लियर को मूफ कर सकते हैं इस मूफ टूल से इसके बा के लिए आप इसे माउस से लेफ्ट क्लिक करेंगे तो यह टूल स्लेक्ट हो जाएगा अब जिस हिस्से को इमेज के जिस हिस्से को स्लेक्ट करना है वहां से माउस के लेफ्ट बटन को दबाए रखे और इसके बाद जहां तक हमें स्लेक्ट करना है यहां पर कुछ इस तरी किये हुए भाग को इस move tool से कहीं move कर सकते हैं या फिर इसमें हम कोई भी color fill कर सकते हैं इसी तरह इसी lasso tool में और एक tool है इस पर right click करने के बाद यहाँ पर आता है polygonal lasso tool ज्यादा तर इस tool का यूज किया जाता है किसी भी image के background को हटाने के लिए तो इसके लिए हम इस पर left click करेंगे तो यह polygonal lasso tool select हो जाएगा इसके बाद हमें जो भी जहाँ भी select करना है वहाँ पर हम एक बड़ क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक तरह का line आ जाएगा इसके बाद जहाँ जहाँ में select करना है वहाँ पर हम click करते जाएगे यहां प्रेमर जैसे क्लिक करेंगे इसके बाद हमें यहां पे क्लिक करना है इसी तरह से हमें इसे क्लिक करते हुए मौस के लेफ्ट क्लिक को क्लिक करते हुए इसे स्लेक्ट कर सकते हैं तो इस तरह से आप जो है यहां पर इस इमेज को स्लेक्ट कर सकते हैं और इसे आप कहीं भी move कर सकते हैं, select किये बग को या फिर इसमें आप कोई भी color feel कर सकते हैं इसी tool में एक तिसरा tool है, तो इसके लिए मिहाँ पे right click करेंगे, इसके बाद यहाँ पे देखें कि एक तिसरा tool है, magnetic lasso tool इस tool को select करने के लिए इस पर left click करेंगे इस tool का use करके आप काफी कम समय में किसी भी image को select कर सकते हैं जैसे कि हमने यहाँ पे एक बड़ click किया, click करने के बाद हम बस mouse के cursor को इसके पास रखते जाएंगे, आगे बढ़ाते जाएंगे तो यह automatically जो है, same color के area को select करता जाएगा यहाँ पे हमें कोई भी click नहीं करना है, select करने के लिए बस हमें mouse के cursor को आगे बढ़ाते जाना इसके चारो और तो यह automatically इसे detect करके select करता जाएगा इसके बाद जहां तक हमें select करना है, वहाँ पे mouse के left click को एक बार और click करेंगे तो यह पुरा selection complete हो जाएगा तो इस तरह से जो आप बहुत ही कम समय में इस tool का यूज करके किसी भी area को select कर सकते हैं इसके बाद जो अगला tool है, वो है magic wand tool इस tool का यूज करके आप किसी भी same color के area को एक ही बार में select कर सकते हैं इस tool का keyboard shortcut है वो W है इस tool से अगर हम किसी भी image के किसी भाग पर click करते हैं तो वहाँ पर जो same color का area है उसे वो automatically detect करके उसे select कर देता है तो हम जहाँ भी click करेंगे उससे मिलता जुलता जितना भी color का area उसके आसपास है उसे यह automatically select कर देगा तो इस तरह से आप जो है इस magic wand tool से बहुत ही कम समय में किसी भी same color के area को select कर सकते हैं इसका यूज जदातर background को हटाने के लिए किया जाता है इसके बाद अगला जो tool है वो है crop tool इसका यूज करके आप किसी भी image को crop कर सकते हैं इसका जो keyboard shortcut है वो C है इस tool से image को crop करने के लिए जहां से हम crop को start करना चाते हैं वहाँ पर पहले mouse के cursor को रखेंगे उसके बाद हम यहाँ पर mouse के left click को करते हुए जहां तक हम crop करना चाते हैं वहाँ तक इससे ले जाएंगे इसके बाद हम जैसे ही इससे छोड़ेंगे तो यहाँ पर एक selection area बन जाएगा हम जो है इस selection area को किसी भी site से छोटा या बड़ा कर सकते हैं और यहाँ पर confirm करने के लिए हम keyboard से enter button को प्रेस करेंगे तो हमारा जो यहाँ पर image है वो crop हो जाएगा crop करने के लिए आप यहाँ से height, width and resolution को select करके भी crop कर सकते हैं इसके बाद जो अगला tool है वो है slice tool इस tool का use image को कहीं हिस्सों में माटने के लिए किया जाता है ज्यादा तर इस tool का use web pages को बनाने के लिए होता है इसके बाद जो अगला tool है उसका नाम है healing brush tool इस tool का keyboard shortcut J होता है इस tool से हम किसी image के दाग दब्बो को हटा सकते हैं जैसे कि अगर इस image में कोई दाग दब्बा होता तो हम इसके लिए इसे पहले zoom करते हैं यहाँ पर zoom है इसे हम आगे करेंगे तो image zoom होगा और इसके बाद जहाँ पर दाग दब्बा है तो यहां से pattern आ जाएगा, इसके बाद हमें जहां का दागदबा हटाना है, वहां पर हम click करते जाएंगे mouse से left click से, तो यहां का जो दागदबा है वो image से हटता जाएगा, तो इस तरह से आप healing brush tool से बहुत यहां सानी से अपने image के दागदबो को हटा सकते हैं, इसके बाद जो पर फील होगा, अगर हम अपने किसी भी selected brush के size को छोटा या बढ़ा करना चाहते हैं, तो हम यहां पर click करके अपने brush के size को बढ़ा या फिर हम इसे छोटा कर सकते हैं, इसके बाद जो अगला tool है, उसका नाम है cloning stamp tool, इस tool का use करके हम किसी भी जगा का clone बना सकते हैं, और इस का keyboard shortcut है, वो S है, जब हम keyboard से S प्रेस करेंगे, तो यह tool select हो जाएगा, अब हम जिस जगा का clone बनाना चाहते हैं, उस जगा पे keyboard से alt key को प्रेस करके उस जगा पर click करेंगे, तो उस जगा का clone आ जाएगा, इसके बाद जहां हम उस clone को रखना चाहते हैं, वहां पर mouse से right click करते ह गिसेंगे, तो वहां पर जो है, वो clone आ जाएगा, इसके बाद जो अगला tool है, उसका नम है history brush tool, जिसका keyboard shortcut Y होता है, अगर हमने brush tool से कहीं पर कोई भी brush से color किया हुआ है, और हमे color के हुए कुछ भाग को हटाना है, तो हम history brush tool का use करके कहीं से भी color को हटा सकते हैं, इसके को erase कर सकते हैं, और यहाँ पर अगर हम background layer में कुछ erase करते हैं, तो यहाँ पर जो नीचे का color है, यह color ही यहाँ पर feel होगा, अगर हम नीचे कोई और color यहाँ पर select कर लेते हैं, और तब हम अगर background को erase करते हैं, तो यहाँ पर जो हमने color select क्या हुआ हुआ है, वही color feel होगा, इस फिल करने के लिए हम यहां से माउस के लेफ्ट क्लिक को करते हुए यहां तक ले जाकर छोड़ देते हैं तो यहां पर जो दो कलर है वो यहां पर फिल हो जाएगा इसके बाद जो अगला टूल है वो है बलर टूल जिसका कीबोर्ट सॉटकॉट आर होता है इस टूल से हम इमेज के किसी भी भाग को बलर कर सकते हैं यहां पर जैसे कि हम इस पर अगर माउस से लेफ्ट क्लिक को करते हुए इसे घिसेंगे तो यहां पर जो यह भाग है इमेज का यह बलर होता जाएगा इसी तरह से हम यहाँ पर image के किसी भी भाग को blur कर सकते हैं इस blur tool का use करके इसके बाद जो tool है इस पर right click करने के बाद तीन tool नजड़ाते हैं एक है dodge tool इस tool का use किया जाता है किसा है image के किसी भी भाग को light करने के लिए इसी tool पर right click करने के बाद जो दूसरा tool है burn tool तिसरा tool है sponge tool इस tool का use किया जाता है image के किसी भाग को saturate करने के लिए इसके बाद जो अगला tool है वो है paint tool जिसका keyboard shortcut पी होता है इस tool का use image को micro select करने के लिए use किया जाता है इसके दौड़ा आप free selection कर सकते हैं इससे आप जो भी area select करते हैं उसमें आपको corners या फिर cutting edge दिखाई नहीं देते और इससे जो है बहुत smooth selection path create होता है paint tool से जो भी area आप select करते हैं उसे move करने के लिए आप path selection tool का use कर सकते हैं और इससे आप इसे कहीं भी move कर सकते हैं इसके बाद जो अगला tool है उसका नाम है horizontal type tool इसका use करते हैं हम image पर कहीं भी कुछ लिखने के लिए इसके बाद आता है shape tool जिस पर right click करने के बाद आपको बहुत सारे shapes दिखाई देंगे और आप अपने image पर कोई भी shape बना सकते हो आप अपने image पर जो भी से बनाते हो उसका color भी आप यहां से change कर सकते हो इसके बाद जो tool है उसका नाम है note tool जिसका keyboard shortcut end होता है इसके दुआरा आप एक या इससे अधिक note को एक image में attach कर सकते हैं इसके बाद जो अगला tool है उसका नाम है color picker इसका यूज करके आप कोई भी color image पर से pick कर सकते हैं जो कि आपको यहां पर so होगा इसके बाद जो tool है उसका नाम है hand tool इसका यूज करके अगर आपका कोई image zoom किया हुआ है तो आप अपने image को उपर नीचे कर सकते हैं इसके बाद यहाँ पर जोम टूल है जिसका यूज़ करके आप अपने image को जूम in और जूम out कर सकते हैं अगर आपको जूम out करना है तो आप इसको Select करे और इसके बाद इस पर Click करे अपने image पर Click करे तो आपका image Zoom out होगा और Zoom in करने के लिए इस plus के icon पर click करें उसके बाद click करेंगे तो आपका image जो है वो zoom in होगा अब यहाँ पर जो color box है यहाँ पर जो उपर का color है यह आप जो भी color brush में लेंगे वो color यहाँ पर select करना होगा और आपका eraser जो color लेगा वो color आपको यहाँ नीचे background में लेना होगा color को यहाँ से pick करने के लिए आप इस color पर click करके कोई भी color यहाँ से set कर सकते हैं